Hello, Vande Mataram to all my dear students. Today we are going to learn Standard 12 Unit 1 Read 2 Sunrise on the Kanchenjunga. Kanchenjunga पर सूर्योदय, kanchanjangha जो पहाड़ है वहाँ का सूर्योदय। Okay, the poem was written by a Christina Albers, इनके द्वारा लिखी गई है। तो पोएम को हम झूम करके पढ़ते हैं, तो बुक में ध्यान देना, जहाँ पैराग्राफ होगा वहाँ हम पैराग्राफ बताएंगे। ओके, सो फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। बुक में ध्यान रखें और या तो इस इमेज में देखते रहे। The vapours rise the morning skies clad in a purple glory. The vapours, vapours मतलब बाष्प, फॉग, राइज ऊपर उठती है, टू द मॉर्निंग स्काई आसमान की ओर, सुबह के आसमान की ओर, राइट। मतलब बाष्प रूपी जो बादल है, वेपर्स, बाष्प रूपी जो बादल बन चुके हैं, बाष्प रूपी बादल ऊपर उठते हैं टू द मॉर्निंग स्काईज, सुबह के आसमान के तरफ। अब ये बाष्प रूपी बादल होती कहाँ है? Glad in a purple glory. Glory मतलब प्रतिमा, राइट। एक प्रतिमा जो है, ये जो हिमालय है, राइट। kanchanjangha दोस्तों आपको कहा कहना चाहूँगा, kanchanjangha हिमालय की जो पर्वत श्रेणी है उसमें से एक पहाड़ी है, राइट, kanchanjangha. तो ये जो पर्पल कलर की जो ग्लोरी है, ये जो प्रतिमा है, जो, अ, पहाड़ इतना स्थित है, यहाँ ढकी हुई, क्लैड, क्लैड मतलब ढका हुआ। तो इस बैंगनी आकार के प्रतिमा पर ढ-, ढके हुए, वहाँ से ढके हुए से बाष्प रूपी जो बादल है वो आसमान की ओर ऊपर उठती है, राइट। फिर से सुनना, the vapours rise to the morning skies clad in a purple glory. बाष्प रूपी बादल ऊपर उठते हैं टू द मॉर्निंग स्काई, आसमान, सुबह के आसमान की ओर, clad in a purple glory, जो बैंगनी कलर की प्रतिमा से ढकी हुई है, राइट, उस प्रतिमा से, उस, आ, वहाँ से बाष्प रूपी बादल सुबह के आसमान की तरफ ऊपर उठती है। While the love light glows, जहाँ प्रेम रूपी प्रकाश, लव लाइट मतलब प्रेम रूपी प्रकाश चमकता है, on the eternal snow, eternal दोस्तों इटर्नल ग्लोजरी में लिखते हैं आप एवर लास्टिंग, कभी न खत्म होने वाला, unending. On the eternal snow, जब प्रेम रूपी प्रकाश फैलता है कहाँ पे? इस इटर्नल स्नो पे, इटर्नल स्नो पर, मतलब कभी न खत्म होने वाला इस बर्फ पर, हिम पर। अभी इटर्नल स्नो कहाँ पर है? तो upon the summits hoary, summits मतलब हिल टॉप, पहाड़ी के सबसे ऊंची चोटी, और होरी, होरी मतलब प्राचीन। ये जो प्राचीन पर्वत श्रेणी है, पहाड़ी है, इस पहाड़ी के सबसे ऊंचे, ऊंची टो, अ, टोच, मतलब ऊपर सबसे नोक पे, टॉप पे जो कभी न खत्म होने वाला जो बर्फ है, वहाँ पर प्रेम रूपी प्रकाश चमकता है।
राइट फर्स्ट पैराग्राफ और हुआ बच्चों यहाँ पे। तो हम एक बार फिर से रिपीट करते हैं। The vapours rise to the morning skies clad in a purple glory. बाष्प रूपी बादल ऊपर उठते हैं सुबह के आसमान सुबह के आसमान की ओर। Clad in a purple glory, बैंगनी आकार की प्रतिमा में ढके हुए ढके हुए में से, वहाँ से जो ढकी हुई है मतलब कहाँ से जो बर्फ़ से ढकी हुई वहाँ से बाष्प रूपी बादल सुबह के आसमान की ओर ऊपर उठती है। While the love lights glow, जब प्रेम रूपी प्रकाश फैलता है, कहाँ पर? ऑन द इटर्नल स्नो, उस बर्फ़ पर जो कभी न खत्म होने वाला बर्फ़ पर। और ये बर्फ़ कहाँ है? अपॉन द समिट सोरी, ये प्राचीन ऐसी बहुत पुरानी ऐसी पहाड़ की जो चोटी है ऊपर टॉप पर, ये बर्फ़ जो कभी खत्म नहीं होने वाला है, वहाँ पर प्रेम रूपी प्रकाश चमकता है। फर्स्ट पैराग्राफ ओवर हुआ। एंड द हिमालयास क्वीन, और जो हिमालय की रानी, देखो दोस्तों हिमालय की रानी किसको बोला है? kanchanjangha पहाड़ी को बोला है, ये उसे उपमा दी गई है, right. And the Himalayas queen calm and serene, जो हिमालय की रानी है बहुत ही शांत, काम मतलब शांत एंड सीरीन मतलब गंभीर। ये हिमालय की जो रानी है kanchanjangha, ये बहुत ही शांत और गंभीर दिखाई पड़ती है। रिटर्न्स द हेवंस ग्रीटिंग, ये स्वर्ग को अभिवादन करके लौटती है, राइट, मतलब ऊपर आसमान में जाती है और अभिवादन करके लौटती है, मतलब ग्रीटिंग करके लौटती है, हाय हेलो बोल के लौटती है। कैसे, कैसे वस्त्रों में? तो नीचे लिखा है in robes of white, in robes of robe मतलब जामा टाइप, जो लॉन्ग टाइप जो ड्रेस होता है, तो ये सफ़ेद ऐसे बर्फ के जो पूरे, देखो जैसे पहाड़ी पर अगर आप सफर कपड़ा डाल दो पूरा, तो पहाड़ी कैसे पूरा जामा टाइप हो जाएगा, राइट। तो सूर्य, स्वर्ग को अभिवादन करके लौटते हैं कैसे वस्त्रों में? तो सफ़ेद ऐसे लंबे ऐसे वस्त्रों में, बाथेड इन गोल्डन लाइट, सुवर्ण प्रकाश में नहा के। कहाँ पर? Where the earth and sky are meeting, जहाँ पे अर्थ, जहाँ पे पृथ्वी आसमान मिल रहा हो, मतलब वो जगह कौन सी? हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन मतलब क्षितिज, क्षितिज रेखा, राइट। तो सुबह का ये जो हिमालय की जो रानी है वो स्वर्ग को अभिवादन करके लौटती है, सफ़ेद ऐसे जामे में, सफ़ेद ऐसे वस्त्रों में, सुवर्ण प्रकाश के प्रकाश में नहाकर, जहाँ अर्थ, जहाँ पृथ्वी और आसमान मिल रही होती है। दोस्तों ये सेकंड पैराग्राफ था। सेकंड पैराग्राफ एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं। And the Himalayas queen calm and serene returns the heaven greeting in robes of white bathed in golden light where earth and sky are meeting. और हिमालय की रानी मतलब कौन? kanchanjangha बहुत ही काम, बहुत ही शांत और गंभीर नजर आती है। रिटर्न द हेवन्स ग्रीटिंग, स्वर्ग को अभिवादन करके लौटती है in the robes of white सफ़ेद ऐसे वस्त्रों में, जामे में, बाथेड इन गोल्डन लाइट जो सुवर्ण प्रकाश में नहा कर नहा नहा कर राइट कहाँ पर? Where the earth and sky are meeting जहाँ पे पृथ्वी और जहाँ पे आसमान मिल रहा वहाँ पर नहा नहा कर सफ़ेद ऐसे जामे में सूर्य को अभिवादन करके लौटती है। राइट थर्ड पैराग्राफ देखेंगे दोस्तों, बुक में ध्यान देते रहना या तो स्क्रीन पे जो दिखाई दे रहा है उसको पढ़ते रहना। एंड द मॉर्निंग ड्यूज और सुबह के ड्यूज ड्यूज मतलब ओस के बूंदे, और सुबह के ओस के बूंदे एंड मेलो ह्यूज, और मेलो मतलब हल्के हल्के रंग के, ह्यूज मतलब छींटे, राइट मेलो मतलब moist and rich texture, hues मतलब shades of colour, right glossary में लिखा है वहाँ देखना। And the morning dews the mellow hues, और सुबह के ओस के बूंदों से, सुबह के ओस के बूंदे और हल्के हल्के रंग के छींटे, पेंट हर रंगते हैं her cheeks with fairy finger, her cheeks मतलब हर किसके, kanchanjangha पहाड़ी के गालों को fairy fairy with fairy finger, परी जैसे, जैसे परी के हाथ कैसे, फिंगर्स कैसे कैसे मुलायम होते हैं, तो उसी प्रकार परी जैसे उंगलियों से उसके गाल को रंगते हैं। कौन? ये सुबह ओस के बूंदे एंड ये हल्के हल्के रंग के प्रकाश में जो अलग अलग बूंदों के जो रंग बदल गए हैं, उससे ऐसा प्रतीत हो रहा है कि ये जो ओस के बूंदे और हल्के रंग के छींटे हैं, ये उसके गालों को रंग लगा रहे हैं, रंग लगाते हैं। कैसे हाथों से? फेरी फिंगर के हाथों से, मतलब परी जैसे उंगलियों से वो रंगते हैं। वाइल ओवर द रील्स, जबकि ओवर मतलब उस पार, द रील, रील मतलब झरना, जबकि उस जहाँ, उस जा, झरना मतलब सॉरी रील मतलब झरना होता है, उस झरने के उस पार, and the sun kiss hilled, और जो सन जो पहाड़ी को किस कर रहा है, किस करता है उस पार, the love light gently lingers, वहाँ पे प्रेम रूपी प्रकाश धीरे धीरे, जेंटली जेंटली मतलब धीरे धीरे लिंगर फैल रहा है, वही रुक रहा है, स्टे बिहाइंड, वही फैल कर रुक रहा है, राइट। तो सेकंड थर्ड पैराग्राफ और हुआ बच्चों, एक बार फिर रिपीट कर लेते हैं। And the morning dews and the mellow hues, सुबह के ओस के बिंदु, ओस के बूंदे और हल्के हल्के रंग के छींटे, paint her cheeks with fairy finger, उसके गालों को रंगते हैं विथ फेरी फिंगर, परियों जैसे उंगलियों से। किसके गाल को रंगते हैं? kanchanjangha पहाड़ी को रंगते, ऐसा कवि ने अपने हिसाब से वर्णन किया है। वाइल ओवर द रील, जब पहाड़ी के उस पार, सॉरी झरने के उस पार एंड the सन किस रील और जो सूरज है उस पहाड़ी को चूमता हुआ ऐसा नज़र नज़र आ रहा है, प्रतीत हो रहा है। राइट पहाड़ी के पीछे सूर्य का उदय हो चुका है और पहाड़ी के पीछे सूर्य सूर्य का आधा भाग ऐसे नज़र आ रहा है जैसे सूर्य उस पहाड़ी को चूम रहा है। और वही लव लाइट जेंटली लिंगर्स, वही प्रेम रूपी प्रकाश धीरे धीरे फैल रहा है। Okay friend, third paragraph is over और last paragraph paragraph wise question answer send करेंगे हम, इसका आंसर हमें भेजना। और याद रखना, पैराग्राफ का आंसर जैसे वैसी लाइन का नहीं आएगा, कभी भी नहीं आएगा, याद रखना, गलत करके आओगे। हमें इसे समझ कर थोड़े सेंटेंस को बनाकर लिखना होगा। Okay so friend last paragraph देखते हैं। And the breaking day, breaking day मतलब जब दिन होता है, सुबह का दिन, सुबह का जब सुबह होती है। And the breaking day sends the first faint ray, सूर्य सुबह का दिन जैसे जैसे ही सुबह होती है, send the first faint ray, पहला फेंट मतलब धुंधला, रे मतलब किरण, पहला धुंधला किरण भेजता है। ऑफ लव लाइज ऑफ का लव अनडाइंग फाउंटेन, अनडाइंग मतलब कभी ना खत्म होने वाला ऐसा फवारा, फाउंटेन मतलब फवारा, तो कभी ना खत्म होने वाला इस प्रेम के फवारे का पहला धुंधला प्रकाश दिन के सुबह होते ही फैलता है। मतलब कौन फैलता फे, भेजता है? सूरज। सूर्य सुबह में ही अपना प्रेम का कभी न खत्म होने वाला फवारा जो है, मतलब सूर्य को क्या कहा गया है? अनडाइंग फाउंटेन, राइट। मतलब उससे कभी भी, राइट, प्रेम जो प्रकाश है वो कभी खत्म नहीं होगा, अनडाइंग फाउंटेन। वो हमेशा अपनी पहली धुंधली किरण इस पहाड़ी पर सेंड करेगा, भेजेगा, जैसे दिन की शुरुआत होती है। While the hearts feel the thrill, जबकि हृदय लोगों का जो जो वहाँ मुलाकात लेने जाते हैं, वहाँ उन लोगों का हृदय फील्स द थ्रिल, खुशी से, रोमांच से भर जाता है। Of the voice from the hill, और उन पहाड़ी में से जो आवाज़ आती है उस आवाज़ से उनका उनका दिल, उनका हृदय खुशी से भर जाता है। And the soul and the soul that's dwell in the mountain, और उनकी आत्मा जो होते हैं यात्री, उनकी यात, जो भी मुलाकात लिए होंगे इस kanchanjangha की, उनकी आत्मा वही पहाड़ों में ही रुक जाती है, राइट। वही पहाड़ों में ड्वेल, ड्वेल्स मतलब लिव, रेसिडेंस वही रह जाती है, मतलब वही रह जाती है, ऐसा प्रतीत होता है उनको। Okay so friend last paragraph फिर से। And the breaking day send the first faint ray of love's undying fountain, और जब सूर्य सुबह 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 जब सुबह होती है तब कभी न खत्म होने वाला इस प्रेम के फवारे का पहला धुंधला किरण जमीन पर आता है, पहाड़ी पर आता है। While the hearts feel the rich, और ये दृश्य देखकर जो जो लोग वहाँ मुलाकात विजिट पे जाते हैं उनका हृदय खुशी से भर जाता है।
Of the voice from the hill और पहाड़ियों में से जो आवाज़ आती है उसे सुनकर या ये दृश्य देखकर उनका हृदय खुशी से भर जाता है। And the soul that dwells in the mountain और उनकी आत्मा उस पहाड़ियों में ही स्टे हो जाती है, रुक जाती है। राइट ये लास्ट लाइन में कहने का मतलब जैसे दोस्तों आप ट्रेन से सफ़र करके आओगे तो कुछ देर हमें ऐसा लगता है जैसे हम बैठे हो और ऐसा लगता है कि ट्रेन चल रही है, हिल रही है। राइट ऐसा थोड़ी देर तक प्रतीत होता है। तो जो व्यक्ति रिटर्न आ गया विजिट करके kanchanjangha के, उसके मन में यही रहेगा कि हम अभी भी पहाड़ियों में गूंज रहे हैं, पहाड़ियों में घूम रहे हैं, वहाँ का दृश्य देख रहे हैं। Okay, so friend here in this way our poem is over. देखो नीचे आपको एक, अ, ये दिखाई देगी, विजिट दिखाई देगा। आप यहाँ पर जाकर यूट्यूब से इसकी kanchanjangha की, अ, विकिपीडिया आप प्राप्त कर सकते हो और बहुत सारी इंफॉर्मेशन और फोटोग्राफ देख सकते हो। Right, okay, so friend see you till then, see you later tomorrow. जय हिंद, वंदे मातरम।